हेलो फ्रेंड, आज के इस सेशन में हम SEDIMENTOLOGY के बारे में दोस्तों डिस्कशन करेंगे। दोस्तों सेडिमेंट्री रॉक जो है दोस्तों अर्थ में, अर्थ के क्रस्ट में जनरली आपको 5% सेडिमेंट्री रॉक देखने को मिलेंगे। उनका दोस्तों एक्सटेंशन अर्थ के up to great depth like 16 kilometre तक दोस्तों देखने को मिलते हैं। तो आज के क्लास में हम सेडिमेंट्री रॉक का फॉर्मेशन के बारे में दोस्तों जानने की कोशिश करेंगे दोस्तों। तो तीन प्रोसेस होते हैं दोस्तों, तीन स्टेजेस होते हैं। ओके, तीन स्टेजेस। स्टेज वन पे क्या होता है, सेडिमेंट्री रॉक कैसे फॉर्मेशन होता है, इनके बारे में मैं बताने की कोशिश करूंगा दोस्तों। तो ये दोस्तों क्या होता है, तीन स्टेजेस में डिवाइड है। तो स्टेज वन में क्या होता है जनरली दोस्तों, यहाँ पे वेदरिंग होता है दोस्तों। वेदरिंग किसका होता है कि प्री एग्जिस्टिंग रॉक का, जो भी रॉक पहले होगा, weathering and erosion of pre existing rock, ये दोस्तों स्टेज वन है। उसके बाद हमारा स्टेज टू, स्टेज टू क्या होता है दोस्तों, स्टेज टू में जनरली सेडिमेंटेशन होता है, सेडिमेंटेशन होता है दोस्तों। ओके, एंड स्टेज थ्री पे लिथिफिकेशन एंड डाइजेनेसिस होता है। स्टेज टू पे क्या होता है दोस्तों, लिथिफिकेशन एंड डायजेनेसिस होता है। तो यही तीन स्टेजेस होता है। तो आपको यहाँ पे एक एक करके स्टेजेस बताने की कोशिश करूंगा। ओके, पहला स्टेज में क्या होता है, पहले क्या होता है, कोई भी रॉक हो सकता है, कोई भी मतलब कि, अ, आप इग्नियस रॉक देख सकते हो, या आपका मेटामॉर्फिक रॉक हो सकता है, या कोई सेडिमेंट्री रॉक भी हो सकता है। तो यहाँ पे क्या होगा, अर्थ के जो एक्सोजेनेटिक फोर्सेस है, एक्सोजेनेटिक जो फोर्सेस होते हैं दोस्तों, इनके कारण क्या होता है कि वेदरिंग इरोजन हो जाता है। तो वेदरिंग इरोजन के कारण यहाँ पे क्या होता है कि दोस्तों डिसइंटीग्रेशन एक्टिविटी, डिसइंटीग्रेशन एक्टिविटी होता है किसका दोस्तों, इसी प्री एग्जिस्टिंग रॉक का। प्री एग्जिस्टिंग रॉक का अगर डिसइंटीग्रेशन एक्टिविटी स्टार्ट हो गया तो दोस्तों ये क्या करेगा, जो डिसइंटीग्रेटेड प्रोडक्ट है दोस्तों ये ट्रांसपोर्टेड भी हो सकते हैं। ओके, ट्रांसपोर्टेशन भी हो सकते हैं। ओके, ट्रांसपोर्टेड क्यों हो, कैसे होते हैं दोस्तों, जो वेदरिंग के एजेंट होते हैं जैसे कि river, wind, glacier, okay, ground water, बहुत सारे वेदरिंग के एजेंट होते हैं, इनके कारण दोस्तों वो ट्रांसपोर्टेड हो जाएंगे दोस्तों, एक जगह पे वो एक्युमुलेशन हो जाएंगे दोस्तों। ये था आपका स्टेज वन। ओके, उसके बाद ट्रांसपोर्टेड के बाद क्या होगा, एक जगह पे दोस्तों सेडिमेंट क्या होगा, एक्युमुलेट, अकुमुलेशन हो जाएगा। और अकुमुलेशन को हम क्या बोलते हैं और प्रोसेस क्या होता है दोस्तों, सेडिमेंटेशन। तो सेडिमेंटेशन में क्या होता है दोस्तों, जब बहुत ओवर the time हम देखते हैं एक रॉक दोस्तों क्या हो गया, अभी सेडिमेंटेशन हो गया। जो प्री एग्जिस्टिंग रॉक था वो डिसइंटीग्रेट होके दोस्तों एक जगह पे ट्रांसपोर्टेड होके दोस्तों, अ, मतलब कि अकुमुलेट हो गया, जिस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, सेडिमेंटेशन। ओके, एक जगह पे रॉक का डिपोजिशन हुआ है, इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, sedimentation. This is a process of accumulation of sediment in a site of deposition. Okay, तो कभी-कभी यहाँ पे दोस्तों फिजिकली मतलब कि मैकेनिकल, अ, प्रोसेस में भी सेडि मतलब कि डिपोजिशन होता है, लाइक, अ, रिवर के द्वारा हो गया, विंड के द्वारा हो गया, और कभी-कभी दोस्तों केमिकल एक्टिविटी भी यहाँ पे इन्वॉल्व होता है। ओके, तो सेडिमेंटेशन के बाद यहाँ पे आपको क्या मिलेगा दोस्तों, लूज फ्रैगमेंट। लूज फ्रैगमेंट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद ये जो over the time, over the time क्या होगा दोस्तों इस लूज फ्रैगमेंट के ऊपर दोस्तों, क्योंकि और भी बहुत सारे सेडिमेंट दोस्तों लोड होगा, बहुत सारे सेडिमेंट लोड होने के कारण क्या होगा दोस्तों, बहुत सारे सेडिमेंट लोड होने के कारण दोस्तों इन, अ, सेडिमेंट में दोस्तों लोड बढ़ेगा दोस्तों। इसके कारण यहाँ पे दोस्तों क्या होगा कि कॉम्पैक्शन, कॉम्पैक्शन, सीमेंटेशन, ओके, और क्या प्रोसेस होता है दोस्तों, कभी-कभी अगर टेम्परेचर भी इन्वॉल्व हुआ दोस्तों रिक्रिस्टलाइजेशन भी हो सकता है, रिक्रिस्टलाइजेशन भी होगा दोस्तों। तो जब एक लूज फ्रैगमेंट पे कॉम्पैक्शन हो रहा है, सीमेंटेशन हो रहा है, रिक्रिस्टलाइजेशन दोस्तों हो रहा है, तो ये जो लूज फ्रैगमेंट क्या हो जाएगा दोस्तों, बहुत ही कॉम्पैक्ट हो जाएगा, कॉम्पैक्ट रॉक हो जाएगा दोस्तों, कॉम्पैक्ट रॉक हो जाएगा। Okay, tight rock, hard rock बन जाएगा दोस्तों। हार्ड रॉक पे ये दोस्तों, ये जो लूज रॉक था ये अभी हार्ड रॉक पे कन्वर्ट हो रहा है। तो इसी रॉक को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, सेडिमेंट्री रॉक बोलते हैं, सेडिमेंटरी रॉक हम बोलते हैं। तो ये प्रोसेस को क्या बो-, बोला जाता है, जहाँ पे loose fragment, the loose fragment converted to hard rock, this process is known as lithification. और यहाँ पे जो चेंजेस हो रहा है, लूज फ्रैगमेंट में जो था दोस्तों उसका जो कैरेक्टर था, और दोस्तों लिथिफिकेशन के बाद दोस्तों बहुत सारे चेंजेस हो रहा है, इस चेंजेस को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, diagenesis changes, diagenesis changes. Okay, यहाँ पे बहुत सारे फिजिकल केमिकल चेंजेस हो सकते हैं within this sediment. Okay, this changes is known as what, diagene-, diagenetic changes, और the process involve in this change is known as diagenesis. Okay, क्या होता है दोस्तों, लूज फ्रैगमेंट, और लूज फ्रैगमेंट क्या होता है दोस्तों, लिथिफाइड हो जाएगा, मतलब कि हार्ड रॉक हो जाएगा। इसमें जो चेंजेस हुआ है, फिजियोकेमिकल जो चेंजेस हुआ है, इसको डायजेनेटिक चेंजेस बोलते हैं। और दो और यहाँ पे जो चेंजेस प्रोसेस इन्वॉल्व हुआ है, इसको, इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, डाइजेनेसिस प्रोसेस बोलते हैं। तो चलिए दोस्तों आपको मतलब कि फिगर से समझाने की कोशिश करता हूँ। फॉर्मेशन ऑफ सेडिमेंट्री रॉक पहले क्या होगा, weathering, erosion, deposition, weathering breaking the sediment, okay, and transported, transportation हो सकता है दोस्तों। ये जो सेडिमेंट ब्रेकिंग होगा दोस्तों, बोथ the process, यहाँ पे मैकेनिकल प्रोसेस, केमिकल प्रोसेस बहुत ही हाईली इन्वॉल्व होता है। तो उसके बाद दोस्तों इरोजन करेगा विंड, वाटर, आइस, ग्रेविटी के कारण दोस्तों ये जो वेदर मटेरियल दोस्तों मूव करेंगे। ओके, मूव के बाद दोस्तों ये क्या होगा दोस्तों कि डिपॉजिट करेंगे। When the agent of erosion lose energy so sediment stop moving, तो डिपोजिशन स्टार्टेड। ओके, तो deposited according to the size दोस्तों, बड़ा वाला जो सेडिमेंट होगा आगे डिपॉजिट करेगा, पहले डिपॉजिट करेगा, और जो छोटा वाला सेडिमेंट होगा वो दोस्तों बहुत ही दूर के बाद डिपॉजिट करेगा। तो क्या होता है दोस्तों, ये fastest weathering, erosion, deposition. Okay, deposition के बाद दोस्तों इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, सेडिमेंटेशन भी बोलते हैं, सेडिमेंटेशन। ओके, सेडिमेंटेशन के बाद दोस्तों क्या होगा, कॉम्पैक्शन हो सकता है, सीमेंटेशन हो सकता है। After, after the sediment deposit, okay, the rock turn into, sorry, the loose fragment turn into rock. इसका मतलब क्या होगा कि बिकम और लिथिफाइड हो जाएगा। क्या प्रोसेस यहाँ पे इन्वॉल्व होता है दोस्तों, कॉम्पैक्शन हो सकता है, सीमेंटेशन हो सकता है और दोस्तों रिक्रिस्टलाइजेशन हो सकता है। कॉम्पैक्शन का मतलब क्या है दोस्तों, squeezes compact sediment cause by the weight of the sediment. ऊपर में दोस्तों टाइम के हिसाब से दोस्तों लोड बढ़ता जाएगा, उसके कारण दोस्तों कॉम्पैक्शन बढ़ेगा। और सीमेंटेशन क्या है दोस्तों, सीमेंटेशन का मतलब dissolved mineral are deposited in the tiny space among the sediment. तो इनके कारण दोस्तों एक ग्रेन के और दूसरे ग्रेन के बीच में दोस्तों सीमेंट, सीमेंटिंग मटेरियल दोस्तों भर जाएँगे डिजोल्यूशन के कारण। तो यही प्रोसेस था दोस्तों सीमेंटेशन। ओके, और एक प्रोसेस हमारा क्या है दोस्तों, रिक्रिस्टलाइजेशन भी कभी-कभी होता है। जो ओल्डर मटेरियल होता है वो कभी-कभी न्यू मिनरल, एक नया सा मिनरल दे देते हैं। तो ये जो रिक्रिस्टलाइजेशन हुआ, ये, ये प्रोसेस को, इस प्रोसेस में जहाँ पे दोस्तों एक लूज फ्रैगमेंट कन्वर्ट हुआ एक हार्ड मासिव फ्रैगमेंट में, इसको लिथिफिकेशन बोलते हैं। और इनके बीच में जो चेंजेस हुआ दोस्तों, ओके, चेंजेस हुआ मतलब फिजियोकेमिकल जो चेंजेस हुआ दोस्तों, इसको डाइजेनेटिक चेंजेस बोलते हैं। और ये जो चेंजिंग प्रोसेस जिसके दौरान की मतलब कि कॉम्पैक्शन, सीमेंटेशन और रिक्रिस्टलाइजेशन के दौरान दोस्तों जितने भी आपको चेंजेस देखने को मिला दोस्तों, वो प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, डाइजेनेसिस प्रोसेस। ओके, तो इसके हिसाब से जो मतलब कि लूज फ्रैगमेंट दोस्तों हार्ड एंड मासिव सब्सटेंस में कन्वर्ट हो जाता है, इसको हम सेडिमेंट्री रॉक बोलते हैं। ओके, यही था दोस्तों सेडिमेंट्री रॉक का फॉर्मेशन। Then आगे हम दूसरा टॉपिक पे दोस्तों SEDIMENTOLOGY में कवर करेंगे स्ट्रक्चर, टेक्सचर, क्लासिफिकेशन। ओके, तो चलिए दोस्तों आगे की तैयारी करते हैं। Thank you दोस्तों, आज के लिए इतना ही।